हेलो स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल TOTALES Accountancy पर एक बार फिर स्वागत है। और इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बिजनेस फाइनेंस। तो जो आपका ये बिजनेस फाइनेंस है सब्जेक्ट, ये आपका फिफ्थ सेमेस्टर का सब्जेक्ट है, बीकॉम फिफ्थ सेमेस्टर। और बिजनेस फाइनेंस के अंदर एक चैप्टर है जिसका नाम है लीवरेज, जो कि हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। और उसी सीरीज के अंदर आज हमारा क्वेश्चन नंबर 35 है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 35 करते हैं और क्वेश्चन नंबर 35 में देखते हैं क्या गिवन है। एक कंपनी, एक कंपनी है, फॉलोइंग कैपिटल स्ट्रक्चर है। कंपनी के पास इक्विटी भी है, प्रेफरेंस शेयर भी है 7.5 रेट वाले, और डिबेंचर भी है 5% वाले। कंपनी 10 रुपये प्रति इकाई की दर से 1 लाख यूनिट सेल करती है और जो वेरिएबल कॉस्ट है 7 रुपीज़ है, फिक्स कॉस्ट 1 लाख है। Financial, operating and combined leverage निकालना है और टैक्स रहेगा 25%। तो चलिए क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। इसको सोल्व करने के लिए हमें बनानी पड़ेगी टेबल। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। ये हमारी टेबल है और आप लोगों को तो पता ही है, सबसे पहले सेल, फिर उसके बाद वेरिएबल कॉस्ट, यहाँ पे आ जाएगा कंट्रीब्यूशन, इसमें से माइनस करेंगे fix cost, fix cost minus करने के बाद फिर आएगा अपना ईबीआईटी, ईबीआईटी में से माइनस करेंगे इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, तो अर्निंग बिफोर टैक्स आएगी, इसमें से माइनस करेंगे टैक्स जो कि 25% है। फिर आएगी अर्निंग आफ्टर टैक्स, ठीक है, अर्निंग आफ्टर टैक्स, इसमें से माइनस करेंगे प्रीफरेंस डिविडेंड, ये है अपना प्रीफरेंस डिविडेंड, इसे माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा earning to equity share holder, earning to equity share holder, ठीक है। चलिए अब वैल्यू पुटअप करते हैं। सबसे पहले देखते हैं सेल, सेल कितनी है, 10 रुपए की रेट से है और यूनिट है 1 लाख, तो ये हो गया 10 लाख।
उसके बाद वेरिएबल कॉस्ट कितनी है? सेवन रुपीज़ और यूनिट है वन लाख, तो सात लाख ही होगी। कंट्रीब्यूशन रहेगा three lakh. Fix cost, fix cost कितनी रहेगी इसमें? वन लाख, ये आ गया अपना टू लाख। और उसके बाद डिबेंचर, डिबेंचर देखो पाँच परसेंट वाले हैं और चार लाख के हैं, पाँच चौक बीस, इसका फाइव परसेंट ले लेंगे, दो जीरो कैंसिल हो जाएगी, पाँच चौक बीस और बीस के सामने तीन जीरो और बीस हज़ार, ठीक है, एक लाख अस्सी हज़ार यहाँ पे रिमेनिंग बैलेंस रहेगा। और फिर इसका twenty five percent as a tax, तो इसका जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है वो कितना आएगा? फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद देन वन थर्टी फाइव आ जाएगा लेस करने के बाद। और फिर हम लोग लेंगे प्रेफरेंस डिविडेंड दो लाख का सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ये आएगा पंद्रह हज़ार। और पंद्रह को लेस करने के बाद ये बचेगा अपना एक लाख बीस हज़ार अर्निंग टू इक्विटी। इतना ही होप आपको समझ में आ गया होगा। और उसके बाद फिर फॉर्मूले लगा देने हैं बस और आंसर आ जाएंगे सभी, ठीक है। सबसे पहला फॉर्मूला है ऑपरेटिंग लीवरेज। ऑपरेटिंग लीवरेज का फॉर्मूला क्या है? सी अपॉन में ईबीआईटी। कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन कितना रहने वाला है? थ्री लाख। और ईबीआईटी, ईबीआईटी है टू लाख, तीन का आधा वन पॉइंट फाइव। उसके बाद है फाइनेंशियल लीवरेज। फाइनेंशियल लीवरेज का फॉर्मूला है ईबीआईटी और ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट और माइनस पीडी और into one minus one upon tax, ये फॉर्मूला लगेगा। ईबीआईटी कितनी है? टू लाख, टू लाख में से माइनस करेंगे इंटरेस्ट और इंटरेस्ट रहने वाला है बीस हज़ार। पीडी, पीडी है पंद्रह हज़ार और one minus one minus tax, tax जो रहेगा वो रहेगा जीरो पॉइंट फाइव, वो सॉरी ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट को टू फाइव लिखा जा सकता है, ठीक है। चलो जी इसे सोल्व कर लो और इसे सोल्व करेंगे, two lakh as it is रहेगा, ठीक है, आप लोग सोल्व कर लेना, दो लाख में से इसे माइनस करेंगे, फिर इसकी से मल्टीप्लाई करेंगे, वन में से जीरो पॉइंट सेवन माइनस करके two point, sorry, one minus zero point two five minus करके जीरो पॉइंट सेवन फाइव बचेगा, उससे डिवाइड करेंगे और फिर पूरा सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा फाइनल यहाँ से निकल करके। जब आप लोग सोल्व कर लेंगे तो दो लाख और अपॉन में आ जाएगा एक साठ, एक लाख साठ हजार। तो ये आंसर आ गया आपका वन पॉइंट टू फाइव, ठीक है, वन पॉइंट टू फाइव। उसके बाद है third combined leverage. Combined leverage का फॉर्मूला है operating leverage into financial leverage, और ऑपरेटिंग का आंसर कितना था वन पॉइंट फाइव और फाइनेंशियल का कितना है वन पॉइंट टू फाइव, दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा अपना one point eight seven five. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन 35। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 पर, वो सॉरी 36। ये है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 36 और टोटल एसेट्स हैं, टोटल एसेट्स टर्नओवर रेशियो है, वेरिएबल कॉस्ट की परसेंटेज है, फिक्स कॉस्ट है और यहाँ पे कैपिटल स्ट्रक्चर है जिसमें कि इक्विटी शेयर भी हैं, डिबेंचर हैं और प्रीफरेंस शेयर हैं, सभी हैं और दो प्लान हैं, plan first and plan second. तो चलिए कोई बात नहीं है, कैसा भी क्वेश्चन है आप लोग सभी कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसके अंदर सेल निकाल लेंगे, थोड़ा सा वर्किंग नोट बना करके। ये फॉर्मूला मैंने कई बार यूज कर लिया है, total assets turnover ratio is equal to sale upon में टोटल असेट्स, और ये जो रेशियो है ये कितना है 5। सेल का पता नहीं है लेकिन टोटल असेट्स हैं कितने की हैं, अस्सी हजार की। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच आठ चालीस, चार लाख की हमारी क्या आ गई सेल्स। ठीक है, ये सेल आप लोगों को पता चल गई। उसके बाद बनाइए फॉर्मेट और फॉर्मेट के अंदर बनाइए दो प्लान। फर्स्ट प्लान ऐसे लिख दे रहा हूं मैं जैसे है फर्स्ट प्लान, और उसके बाद है सेकंड प्लान। यहाँ पे रहेगा आपका पर्टिकुलर।
ठीक है, सबसे पहले क्या लिखेंगे, सेल्स, उसके बाद लिखेंगे माइनस वेरिएबल कॉस्ट, क्या आ जाएगा contribution, contribution minus fix cost, और फिक्स कॉस्ट के बाद आ जाएगा आपका EBIT, EBIT minus interest, interest के बाद आ जाएगा earning before tax minus tax, क्या आ जाएगा earning, earning after tax, earning after tax और माइनस प्रीफरेंस डिविडेंड, तो क्या आ जाएगा earning to equity, earning to equity आ जाएगा। तो चलिए जो सेल है वो लिखते हैं हम लोग दोनों प्लान के अंदर, फोर लाख और यहाँ पे भी फोर लाख। वेरिएबल कॉस्ट कितनी है, सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट निकाल लेंगे तो ये आएगा अपना दो लाख चालीस, दो लाख चालीस, दोनों साइडों से माइनस करेंगे और ये रह जाएगा एक साठ, एक लाख साठ हजार। फिर फिक्स कॉस्ट देखेंगे, फिक्स कॉस्ट कितनी है चालीस हजार और इधर भी चालीस, ये रहेगा एक बीस, एक लाख बीस हजार। फिर इंटरेस्ट लेंगे, ठीक है, इंटरेस्ट किस पे लगेगा, डिबेंचर पे, टेन परसेंट, इसका टेन परसेंट, इसका टेन परसेंट, एक लाख का जब टेन परसेंट लेंगे तो एक जीरो कम, एक, दस हजार और दो लाख का बीस हजार, तो ये रह जाएगा अपना एक लाख दस हजार और ये रह जाएगा एक लाख। टैक्स, टैक्स की रेट देखिए कितनी है, थर्टी परसेंट, तो तैंतीस, थर्टी थ्री थाउजेंड और यहाँ पे थर्टी थाउजेंड, तो ये माइनस करने के बाद रहेगा सेवेंटी सेवन और ये रहेगा अपना सेवेंटी थाउजेंड। उसके बाद है प्रीफरेंस शेयर सेवन परसेंट वाले हैं एक लाख के, फिर दो लाख पे, एक लाख पे निकाल लेंगे तो सात हजार और इधर आएंगे चौदह। तो earning to equity, earning to equity यहाँ पे कितनी रहने वाली है, सत्तर, और यहाँ पे रहने वाली है छप्पन। तो ये सब कुछ आपको पता चलेगा। अब लगाने फॉर्मूले, ठीक है, फॉर्मूले दो बार लगाएंगे, एक बार फर्स्ट प्लान में और एक बार सेकंड प्लान में। सबसे पहले निकाल लेंगे ऑपरेटिंग लीवरेज। ऑपरेटिंग लीवरेज का फॉर्मूला है सी अपॉन में ईबीआईटी। वैल्यू पुटअप आप लोग करेंगे। उसके बाद फाइनेंशियल लीवरेज फॉर्मूला है ईबीआईटी अपॉन में ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट और माइनस पीडी और इंटू वन माइनस टैक्स, ठीक है, one minus one minus tax, ये पूरा फॉर्मूला है। उसके बाद कंबाइंड लीवरेज, कंबाइंड लीवरेज का आप लोग दोनों मल्टीप्लाई कर देना, जो भी आंसर आएंगे, ठीक है। सिर्फ प्लान फर्स्ट से देखनी है इन्फॉर्मेशन, ठीक, प्लान फर्स्ट से। जब इधर सेकंड वाला करेंगे तो सेकंड वाले कॉलम को देखेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, आगे जो भी क्वेश्चन है वो नए वीडियो में करेंगे। तो आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। Thanks for watching.